नमस्कार दोस्तों, आज हम रेखाएँ और कोणों यानी Lines and Angles पर कुछ चर्चा करेंगे। यह इस विषय पर दूसरी वीडियो है। अभी तक पहली वीडियो में आप कुछ ज़रूरी परिभाषाएँ सीख चुके हैं, जैसे रेखा, रेखाखंड और किरण। कोणों के प्रकारों के बारे में सीख चुके हैं। कोणों के युग्म जैसे आसन्न कोण, शीर्षाभिमुख कोण, पूरक और संपूरक कोणों के बारे में जान चुके हैं और कोणों के रैखिक युग्म पर हम कुछ चर्चा कर चुके हैं। इसी विषय में आज हम यह सब सीखेंगे। पहले रेखाओं और उनसे तिर्यक रेखा पर कुछ चर्चा करेंगे और उससे संबंधित परिभाषाएँ जानेंगे। फिर समांतर रेखाएँ और तिर्यक रेखा से संबंधित अभिगृहित और प्रमेय देखेंगे। फिर एक ही रेखा के समांतर रेखाओं पर कुछ चर्चा करेंगे और अंत में त्रिभुज और उसके कोण योग गुण और बहिष्कोण से संबंधित प्रमेय जानेंगे और उनका प्रमाण देखेंगे। अब हम जानेंगे कि तिर्यक रेखा किसे कहते हैं। वह रेखा जो दो या अधिक रेखाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे, एक तिर्यक रेखा कहलाती है। जैसे यहाँ रेखा L रेखा M को A पर और रेखा N को B पर प्रतिच्छेद कर रही है। अतः रेखा L रेखाओं M और N के लिए तिर्यक रेखा है। इस आकृति में आप ध्यान दे सकते हैं कि हर बिंदु A और B पर चार कोण बन रहे हैं, जिनमें से यह चार कोण जो लाल रंग से बनाए गए हैं अंतःकोण कहलाते हैं और यह चार कोण जो हरे रंग से बनाए गए हैं बाह्य कोण कहलाते हैं। जैसे आपने अभी देखा, एक तिर्यक रेखा के दो रेखाओं पर प्रतिच्छेद करने से कुल मिलाकर आठ कोण बनते हैं और इन कोणों के अनेक युग्म बनाए गए हैं जिनका नामांकन किया गया है। पहला ऐसा युग्म है संगत कोणों का युग्म। इस युग्म के दोनों कोण तिर्यक रेखा के एक ही ओर स्थित होते हैं और उनमें से एक अंतः कोण होता है और एक बाह्य कोण, जैसे कोण एक और पाँच का युग्म। ऐसे यहाँ चार युग्म हैं। पहला आपने अभी देखा, दूसरा कोण दो और कोण छह का, तीसरा कोण तीन और कोण सात का और चौथा कोण चार और कोण आठ का। दूसरा एकांतर अंतः कोणों का युग्म। इस युग्म के दोनों कोण तिर्यक रेखा के विपरीत ओर स्थित होंगे और दोनों ही अंतः कोण होंगे, जैसे यहाँ कोण चार और कोण छह। ऐसे यहाँ दो युग्म हैं, पहला कोण चार और छह का, दूसरा कोण तीन और कोण पाँच का।
तीसरा, एकांतर बाह्य कोण। इस को युग्म के कोण भी विपरीत ओर स्थित होंगे तिर्यक रेखा के, पर दोनों ही बाह्य कोण होंगे, जैसे कोण दो और कोण आठ। ऐसे भी यहाँ दो युग्म हैं, एक कोण दो और आठ का और दूसरा कोण एक और कोण सात का। चौथा ऐसा युग्म है तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतःकोण। नाम के अनुसार ही आप देख सकते हैं, ऐसे यहाँ दो युग्म हैं। पहला जो पीले रंग से बनाया गया है और दूसरा जो नीले रंग से बनाया गया है। इस युग्म के अन्य नाम भी हैं। पहला संबंधित कोण, दूसरा क्रमागत अंतःकोण और तीसरा सह अंतःकोण। अब हम आगे समांतर रेखाओं और उन पर प्रतिच्छेद करने वाली तिर्यक रेखा पर चर्चा करेंगे। अब हम संगत कोणों से संबंधित एक अभिगृहित देखेंगे, जिसके अनुसार यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो संगत कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होता है, यानी इन दोनों कोणों का माप बराबर है। सिर्फ़ यह नहीं, हर संगत कोणों के युग्म में दोनों कोणों का माप बराबर है, यानी आकृति में समान रंग से बनाए कोण बराबर हैं। इस अभिगृहित का विलोम देखें तो उसके अनुसार यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि संगत कोणों का एक युग्म बराबर है तो दोनों रेखाएँ परस्पर समांतर होती हैं। यह खुद में भी एक अभिगृहित है। अब हम एकांतर अंतःकोणों से संबंधित एक प्रमेय देखेंगे। इसके अनुसार यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो एकांतर अंतःकोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होता है, यानी प्रमेय के अनुसार आकृति में समान रंग से बने कोण बराबर हैं। इस प्रमेय का प्रमाण देने के लिए हमें कोण एक और कोण दो का माप बराबर सिद्ध करना है। अभी पढ़े संगत कोणों के अभिगृहित के अनुसार हम कह सकते हैं कि कोण एक और कोण तीन का माप बराबर है। इसी तरह कोण तीन और कोण दो जो हैं, वे शीर्षाभिमुख कोण हैं और शीर्षाभिमुख कोणों का माप बराबर होने के कारण कोण तीन का माप कोण दो के भी बराबर है। इन दोनों से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कोण एक और कोण दो आपस में भी बराबर हैं। इससे हमने प्रमेय का प्रमाण दे दिया। प्रमेय का विलोम हम इस प्रकार लिख सकते हैं कि यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि एकांतर अंतःकोणों का एक युग्म बराबर है तो दोनों रेखाएँ परस्पर समांतर होती हैं। अब विलोम का प्रमाण देने के लिए आप संगत कोणों के अभिगृहित का विलोम प्रयोग करके खुद कर सकते हैं।
एकांतर अंतः कोणों के प्रमेय की तरह एकांतर बाह्य कोणों का भी प्रमेय है, जिसके अनुसार यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो एकांतर बाह्य कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होता है, यानी बिल्कुल उसी तरह समान रंग से बने कोण बराबर हैं। इसका प्रमाण भी संगत कोणों के अभिगृहित के द्वारा ही दिया जाता है, जैसे यहाँ कोण एक और कोण तीन आपस में संगत होने के कारण बराबर हैं और कोण तीन और कोण दो शीर्षाभिमुख होने के कारण बराबर हैं। और इन दोनों से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कोण एक और कोण दो, जो कि एकांतर बाह्य कोण है, आपस में बराबर हैं। यह हो गया प्रमेय का प्रमाण। इस प्रमेय का विलोम भी बिल्कुल उसी तरह है कि यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि एकांतर बाह्य कोणों का एक युग्म बराबर है तो दोनों रेखाएँ परस्पर समांतर होती हैं। इसका प्रमाण भी आप खुद निकाल सकते हैं। अब हम तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों से संबंधित एक प्रमेय देखेंगे, जिसके अनुसार यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक होता है। प्रमेय के अनुसार आकृति में समान रंग से बने कोणों के माप का योग ठीक 180 डिग्री है, जिसे उनका संपूरक होना भी कहते हैं। प्रमेय का प्रमाण देने के लिए हमें सिद्ध करना है कि कोण एक और कोण दो के माप का योग ठीक 180 डिग्री है। इसके लिए पहले हम देख सकते हैं कि कोण दो और तीन एक रैखिक युग्म बना रहे हैं, जिसके अनुसार कोण दो और तीन के माप का योग ठीक 180 डिग्री है। साथ ही हम ये भी देख सकते हैं कि कोण तीन और कोण एक एकांतर अंतः कोण है, जिसके प्रमेय के अनुसार कोण एक और कोण तीन आपस में बराबर हैं। अब कोण तीन के कोण एक के बराबर होने के कारण हम लिख सकते हैं कि कोण दो और कोण एक के माप का योग ठीक 180 डिग्री है और हमें यही सिद्ध करना था, इसलिए हमने प्रमेय का प्रमाण दे दिया। इस प्रमेय का विलोम है कि यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों का एक युग्म संपूरक हो तो दोनों रेखाएँ परस्पर समांतर होती हैं। इसके विलोम का प्रमाण आप खुद ट्राई करिए। अब हम एक ही रेखा के समांतर रेखाओं पर कुछ चर्चा करेंगे। मान लीजिए एक रेखा है L और इसके समांतर हम दो रेखाएँ बना रहे हैं M और N। अब क्या हम कह सकते हैं कि रेखा M और N भी आपस में समांतर हैं? आइए देखते हैं। पहले हम तीनों L, M और N को प्रतिच्छेद करती हुई एक तिर्यक रेखा बनाते हैं। फिर तीन कोण ले लेते हैं, एक, दो और तीन।
अब संगत कोणों के अभिगृहित के अनुसार कोण एक और दो रेखा L और M के समांतर होने के कारण बराबर हैं। इसी तरह कोण एक और तीन भी रेखा L और N के समांतर होने के कारण बराबर है। अब इन दोनों के कोण एक के बराबर होने के कारण हम कह सकते हैं कि कोण दो और तीन का माप भी बराबर है। अब संगत कोणों के अभिगृहित का जो विलोम था, वह याद करिए। उसके अनुसार यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि संगत कोणों का एक युग्म बराबर है तो दोनों रेखाएँ परस्पर समांतर होती हैं। यहाँ यह तिर्यक रेखा रेखा M और N को इस प्रकार प्रतिच्छेद कर रही है कि संगत कोणों का एक युग्म दो और तीन आपस में बराबर है। इसलिए हम कह सकते हैं कि रेखा M और N भी समांतर हैं। इस निष्कर्ष को एक प्रमेय की तरह लिखा जाता है, जिसके अनुसार वे रेखाएँ जो एक ही रेखा के समांतर हों, परस्पर समांतर होती हैं। अभी तक हमने जो भी सीखा है, उस पर आधारित एक प्रश्न करना सीखेंगे। आकृति में हमें दिया है कि रेखा AB और रेखा CD समांतर हैं। कोण PLB का माप 60 डिग्री है, कोण LND का माप 110 डिग्री है और हमें कोण MLN का माप यानी x ज्ञात करना है। पहले हम कह सकते हैं कि PLB और ALM शीर्षाभिमुख कोण है, जिसके कारण इनका माप बराबर होगा। दूसरा हम देख सकते हैं कि कोण BLN और कोण LND तिर्यक रेखा के एक ही ओर स्थित अंतः कोण है, जिसके प्रमेय के अनुसार इन दोनों का माप का योग 180 डिग्री होगा। अब कोण LND का माप हमें पता है, जिससे हम यह लिख सकते हैं और कोण BLN का माप 70 डिग्री प्राप्त कर सकते हैं। तीसरा हम कह सकते हैं कि कोण ALM, कोण MLN और कोण NLB का माप का योग ठीक 180 डिग्री है। अब हमें कोण ALM और कोण NLB का माप पहले से ज्ञात है और कोण MLN का माप x के बराबर है, जिससे हम यह लिख सकते हैं। इधर 60 डिग्री और 70 डिग्री को मिलाकर 130 डिग्री लिख सकते हैं और आगे हमें यह प्राप्त होता है, जिससे हम x को 50 डिग्री के बराबर ज्ञात कर सकते हैं। इस तरह हमने प्रश्न को हल कर लिया। अब हम त्रिभुज यानी Triangle पर कुछ चर्चा करेंगे। अब हम त्रिभुज के कोण योग गुण के बारे में जानें। इसके प्रमेय के अनुसार किसी त्रिभुज के कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यानी कोण एक, कोण दो और कोण तीन के माप का योग ठीक 180 डिग्री है। इसको सिद्ध करने के लिए हम बिंदु A से रेखा BC के समांतर एक रेखा खींच लेते हैं और इसे मान लीजिए रेखा PQ कह रहे हैं।
अब हम दो कोण मान लेते हैं, कोण चार और कोण पाँच। अब हम कह सकते हैं कि एकांतर अंतः कोणों के प्रमेय के अनुसार कोण चार और कोण दो बराबर हैं और कोण पाँच और कोण तीन आपस में बराबर हैं। अब हम देख सकते हैं कि कोण चार, कोण एक और कोण पाँच एक रेखा PQ बना रहे हैं, जिसके कारण इन तीनों के माप का योग ठीक 180 डिग्री है। पर कोण चार कोण दो के बराबर है और कोण पाँच कोण तीन के बराबर है, इसलिए हम लिख सकते हैं कि कोण दो, कोण एक और कोण तीन के माप का योग भी ठीक 180 डिग्री है, जिससे हमने इस प्रमेय का प्रमाण दे दिया। अब हम त्रिभुज के बहिष्कोण से संबंधित एक प्रमेय जानेंगे। इसके अनुसार यदि एक त्रिभुज की एक भुजा बढ़ाई जाए तो इस प्रकार बना बहिष्कोण दोनों अंतः अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। यानी प्रमेय के अनुसार कोण चार का माप कोण एक और कोण दो के माप के योग के बराबर है। इसको सिद्ध करने के लिए पहले हम देख सकते हैं कि कोण तीन और कोण चार संपूरक कोणों का युग्म है, इसलिए इन दोनों के माप का योग 180 डिग्री होगा। दूसरा हम देख सकते हैं कि कोण एक, कोण दो और कोण तीन त्रिभुज ABC के अंतः कोण है और उसके कोण योग के गुण के अनुसार इन तीनों के माप का योग भी 180 डिग्री है। अब इन दोनों योग के 180 डिग्री होने के कारण हम यह लिख सकते हैं और कोण तीन का माप दोनों ओर होने के कारण हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं, जो हमारा प्रमेय ही था, इसलिए हमने उसका प्रमाण दे दिया। अब हम नए सीखे प्रमेय के उपयोग करके पहले किए उदाहरण को एक नए तरीके से हल करना सीख सकते हैं। पहले हम कह सकते हैं कि कोण PLB और कोण LMN का माप बराबर है, क्योंकि यह संगत कोण है और रेखा AB और CD समांतर दिए हैं। दूसरा हम देख सकते हैं कि कोण LNM और कोण LND संपूरक कोणों का युग्म है, जिसके कारण इनके माप का योग 180 डिग्री है और LND का माप हमें ज्ञात है 110 डिग्री, जिससे हम MNL का माप 70 डिग्री निकाल सकते हैं। तीसरा हम देख सकते हैं कि कोण LMN, कोण MNL और कोण NLM के माप का योग 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये त्रिभुज के अंतः कोण है और कोण योग गुण के अनुसार इनके माप का योग 180 डिग्री होगा। अब हम यह लिख सकते हैं और MNL और LMN का माप ज्ञात होने के कारण हम यह लिखेंगे, जिससे हमें x का माप 50 डिग्री प्राप्त होगा।
सारांश, आज हमने क्या-क्या सीखा? पहले हमने रेखाओं और तिर्यक रेखा से संबंधित परिभाषाएँ देखी, जैसे अंतःकोण और बाह्य कोण। संगत कोण से संबंधित एक अभिगृहित देखा, एकांतर अंतः कोणों, एकांतर बाह्य कोणों और तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों से संबंधित प्रमेय देखे और उनके प्रमाण सीखे। एक ही रेखा के समांतर रेखाओं को समांतर सिद्ध करने का प्रमाण देखा, त्रिभुज का कोण योग गुण देखा और त्रिभुज के बहिष्कोण से संबंधित प्रमेय देखा और उसका प्रमाण कैसे देना है वह सीखा। यहीं पर हमारा विषय रेखाएँ और कोण समाप्त होता है। दोस्तों, यह हमारा एक नया सेक्शन है जिसमें हम आपकी शब्दावली में नए शब्दों को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। आज का पहला शब्द है एक्सपीरियंस, जिसका अंग्रेजी में मतलब है practical contact with and observation of facts और इवेंट्स, यानी अनुभव। और दूसरा शब्द है explosion, a violent shattering or blowing apart of something as is caused by a bomb, यानी विस्फोट। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई और इससे आपकी कुछ मदद हुई। कोरोना के इस समय सुरक्षित रहें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।